तो आप सबका स्वागत है Commerce Gyan चैनल में। आज हम लोग WorkingCapital Management का बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। आज हम सब देखेंगे Cash Management. बेसिकली इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे क्या मीनिंग होती है Cash Management की, क्या ऑब्जेक्टिव है Cash Management की, इंपॉर्टेंस क्या है, बेसिक स्ट्रेटजी क्या होती है, टेक्निक एंड प्रोसेस क्या है, और साथ ही साथ देखेंगे कि Cash Management Planning कैसे की जाती है। चलिए दोस्तों, अपने इस लेक्चर को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है meaning of cash management. Basically management of cash वह है जिसमें बैंक बैलेंस और साथ ही साथ जो शॉर्ट टर्म डिपॉजिट होती है बैंक में, उसको हम Cash Management कहते हैं। अगर इस कंसेप्ट को ब्रॉडर सेंस में यूज़ करें तो इसमें cash इक्विवेलेंट जो भी लिक्विड एसेट्स होती हैं उसे भी हम इंक्लूड करेंगे। Cash Management बेसिकली रिक्वायर्ड होता है फाइनेंस मैनेजर को, जो कि cash inflow and cash outflow को कैरी आउट करने के लिए। देखा जाए तो फाइनेंस मैनेजर एक विटल रोल प्ले करता है किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में, और Cash Management उनका कोर वर्क होता है। फाइनेंस मैनेजर ऑप्टिमाइज करता है बैलेंस ऑफ cash को, जिससे कि बहुत से टाइप्स के डिसीजन लिए जाते हैं। आगे हम देखते हैं तो यहाँ पे दिया हुआ है objective of cash management. Basically इसके दो ऑब्जेक्टिव हैं। पहला है कि they meeting the payment of schedule. तो इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है Cash Management का, वो ये है कि हम सफिशियंट फंड रखें जिससे कि डिस्चार्ज कर सकें ऑब्लिगेशन को टाइमली। और इस और भी हैं, जैसे कि देखिए फर्म बहुत सारे पेमेंट करती है सप्लायर्स को रॉ मटेरियल के लिए या वेजेस के लिए या अदर एक्सपेंसेस के लिए, तो ये एक शेड्यूल होना चाहिए जिससे कि हम रूटीन एक्टिविटी को हम पेमेंट कर सकें। दूसरा हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि minimising fund committed to cash balance. Basically इसका जो सेकंड ऑब्जेक्टिव होता है Cash Management का, वो है कि हम कैसे मिनिमाइज कर सकें cash रिजर्व को, क्योंकि cash हमारे लिए अनप्रोडक्टिव होता है अगर हम उसको रिजर्व करके रखते हैं तो। तो ये कंपनी ये चाहती है कि हम कैसे कि कौन सी स्ट्रेटजी अपनाएँ कि जिससे कि हम कम से कम अपने अपने पास cash रिजर्व रखें। Importance क्या है Cash Management का, तो यहाँ पे दिया हुआ है कि जो कंपनी है बहुत सारे नेसेसरी स्टेप लेती है जिससे कि वो एडिक्वेट cash लेवल बना के रखे, मेंटेन करके रखे, क्योंकि जो ऑपरेशनल और जो कैपिटल कमिटमेंट होते हैं उसको हम डिस्चार्ज कर सकें। यानी कि जो इन्वॉल्व होता है ऐसी ऐसी स्ट्रेटजी अपनाते हैं कि जिससे कि हम मेंटेन कर सकें अपने cash लेवल को, ना तो वह ज़्यादा हो ना तो वह कम हो। जैसे कि बहुत सारे कंपनी जैसे सेल्स करती है या परचेज करती है क्रेडिट पे, तो ये कंसर्न रहता है कंपनी को इफेक्टिव Cash Management के लिए। और भी इसके इंपॉर्टेंस है, जैसे कि इन केस कभी कॉन्टिजेंट हो जाता है, जैसे कि कभी फायर हो जाता है या अर्थक्वेक हो जाती है या मशीनरी ब्रेकडाउन हो जाता है, तो इनके पास एडिक्वेट cash होनी चाहिए जिससे कि ये सब जो एक्सपेंडिचर है वो हमको फुलफिल कर पाएँ। उसके बाद और भी इम्पोर्टेंस है, जैसे कि अब आज का जो दौर है बिजनेस का, ये हाईली कॉम्पिटिटिव है। तो जो बड़ी कंपनियां हैं उसमें क्या होता है कि वो छोटी-छोटी कंपनियों को एक्वायर कर लेती हैं। तो अगर हम cash मेंटेन करके नहीं रखेंगे, अपना हेल्थी इन्वायरमेंट नहीं बनाएंगे cash का, तो क्या होता है कि हमें अनसर्टिनिटी देखनी नहीं पड़ेगी, क्योंकि ब-, बड़ी कंपनियां हमको एक्वायर करने के लिए ये तत्पर रहती हैं। और भी Importance है, जैसे कि मटेरियल्स ऑफ डिटरमाइन, कभी-कभी क्या होता है कि मटेरियल ग्लोबली उसका रेट डाउनफॉल होने लगता है। तो क्या होता है कि अगर उसमें हम अपना रॉ मटेरियल खरीद के रख लेते हैं तो हमारे लिए फ़ायदा होता है। तो क्या कैसे हम खरीदेंगे, अगर हमारे पास cash होंगे तभी हम खरीद पाएंगे। तो ये सब Importance होती है Cash Management की। बेसिक स्ट्रेटजी क्या होती है, तो बेसिकली इसकी जो बेसिक स्ट्रेटजी है वो ये कहती है कि कैसे हम कौन सी स्ट्रेटजी अपनाएं जिससे कि हम अपना Cash Cycle और cash टर्नओवर को हम management कर पाएँ। तो ये डिटेल ऑफ Cash Cycle यहाँ पे दिया हुआ है कि कैसे कैसे हम अपनी Cash Cycle को हम बेहतर बना सकेंगे। तो यहाँ पे दिया हुआ पहला ए मटेरियल ऑर्डर करेंगे हम सबसे पहले, उसके बाद मटेरियल हमको रिसीव होगा, उसके बाद हम क्या करेंगे, पेमेंट करेंगे, तो उसके बाद चेक क्लियरेंस होगा, उसके बाद गुड्स सोल्ड हम करेंगे उसको, तो कस्टमर को हम मेल करेंगे पेमेंट कर-, करने के लिए, तो उसके बाद पेमेंट रिसीव होगा हमको, तो चेक हम डिपॉजिट करेंगे, तो क्या होगा, फंड कलेक्ट होगा। तो ये, ये एक प्रोसेस होता है जिससे कि हम अपना Cash Management स्ट्रेटजी हम बेहतर बना सकते हैं। Technique and process of cash management क्या है, तो यहाँ पे दिया हुआ है ये टेक्निक अगर हम अपनाएंगे तो क्या होगा कि हम अपनी जो Cash Management Process है हम उसको बेहतर बना सकेंगे, ना तो वो डिले होगा ना तो वो जल्दी होगा। तो कैसा है, Cash Management Planning करेंगे तो उसमें हम cash फ्लो को देखेंगे क्या है, cash में managing cash inflow, managing cash outflow. तो यहाँ पे हम मैनेज करेंगे कहाँ से हमारा पैसा आ रहा है, कहाँ से जा रहा है। उसके बाद हम डिटरमाइन करेंगे ऑप्टिमम cash बैलेंस को कि हमारे पास कितना cash बैलेंस रहेगा, कितना नहीं रहेगा, कितना क्रेडिट रहेगी। उसके बाद हम इन्वेस्टिंग सरप्लस cash, जो सरप्लस cash रहेगा हम क्या करेंगे उसी के हिसाब से हम अपनी नीड के अकॉर्डिंग अपना हम डिसीजन लेंगे। Cash Management Planning क्या है, तो बेसिकली Cash Management Planning दोस्तों, Management Planning बेसिकली वह टेक्निक एंड प्लानिंग होता है जिससे कि कंट्रोलिंग किया जाता है cash को, जिससे कि हम जिसे हम cash planning कहते हैं। बेसिकली इसमें कंट्रोल किया जाता है कि कैसे हम क्या स्ट्रेटजी अपनाएं जिससे कि हम अपना डेली या वीकली या ईयरली हम अपना कैसे हम पेमेंट करेंगे, क्या प्लान होगा हमारा पेमेंट करने का, ये सब चीज़ें होती हैं जिससे कि हम Cash Management Planning कहते हैं। Thank you everyone watching my videos. आप लोग लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।